हेलो माय डियर स्टूडेंट, कैसे आप सब लोग? स्वागत है आपका अपने चैनल Santosh Dangi English पर। प्यारे बच्चों, कल यानी कि आपकी हाफ ईयरली एग्जामिनेशन है और हाफ ईयरली एग्जामिनेशन यानी कि 2022 और 23 सेशन की परीक्षा है। तो इसमें आपको किस प्रकार से कैसे क्वेश्चंस आएँगे और किस प्रकार से आपको उन क्वेश्चनों को सोल्व करना है, हम जान रहे हैं। क्लास टेंथ की जो इंग्लिश आप लोगों का इंग्लिश का पेपर है तो उसका आपको मैं बता रहा हूँ कि आपको किस प्रकार के प्रश्न मिलेंगे और आपको कैसे उसको सॉल्व करना है। ठीक है, जान लेते हैं हम पूरे क्वेश्चंस के बारे में। तो बच्चों आपको सबसे पहले देखने को मिलेगा अनसीन पैसेज। ठीक है, तो पैसेज आपको कैसे सॉल्व करना है, तो पैसेज के लिए आपको एक काम करना है कि पैसेज की जो आपको दो या तीन बार अच्छे से पैसेज को रीड करना है और रीड करने के बाद में क्वेश्चंस को समझना है। ठीक है, आपका क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, अकॉर्डिंग टू इस क्वेश्चंस के अनुसार आपको पैसेज में पैसेज में से जो लाइन जो क्वेश्चंस में मिल रही है उसी लाइन को आपको पैसेज से आंसर छाटना है और निकालना है। ठीक है, तो इस प्रकार के पैसेंस पैसेज आपको देखने को मिलेगा। इस हेतु बच्चों आप चाहे तो क्वेश्चंस बैंक के जो पैसेज है इन पैसेज को आप लगा लीजिए ताकि आपके पैसेज वाला जो क्वेश्चन है बिल्कुल सरल और इजी हो जाएगा। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन बच्चों आपको यहाँ पर नोट्स और समरी का आएगा। तो अब मैक्सिमम एग्जामों में अभी आजकल समरी नहीं पूछ रहे, तो यदि समरी पूछते हैं तो समरी बनाना, यदि नहीं पूछते तो फिर समरी का प्रश्न आपको नहीं सोल्व करना है। ठीक है, अब आपको क्या करना है, नोट्स वाले जो प्रश्न है तो नोट्स वाले प्रश्न को बच्चों आपको पॉइंट्स में सोल्व करना है। ठीक है, लगभग लगभग चार पॉइंट्स पाँच पॉइंट तो आपको नोट्स में बनाना है। ठीक है, और टाइटल जिस भी जिस भी पैसेज वो डिपेंड करता है कि पूरा पैसेज आपका किसके ऊपर डिपेंड करता है उसी के हिसाब से आपका वो आपका टाइटल हो जाएगा। ठीक है, आपको आ, ये वाला क्वेश्चंस भी हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। एक और बात है, जो भी आपको एग्जामिनेशंस के अंतर्गत जो पेपर में जो क्वेश्चंस आते हैं तो जो आपको सबसे बेस्ट याद है, ठीक है, उसी पेस्ट उसी क्वेश्चन को आप सबसे पहले सॉल्व करें। ठीक है, क्या करना है आपको, यानी कि जो आपको सबसे पहले याद है, यदि आपको क्वेश्चन आंसर याद है तो क्वेश्चन आंसर सॉल्व करें। आपको यदि जो भी उस पैसे पेपर में जो बेस्ट याद है वो आप पहले स्टार्टिंग उससे शुरुआत करें। ओके, नेक्स्ट क्या करें आप, यानी कि जो आपकी जो इम्पोर्टेंट एप्लीकेशंस हैं, है ना, तो आप इम्पोर्टेंट जो जो भी एप्लीकेशंस हैं आप उन्हें एप्लीकेशनों को देख लें। अब आपकी इम्पोर्टेंट एप्लीकेशन में जैसा कि एसएलसी आपका इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है, कैरेक्टर सर्टिफिकेट देख लीजिए, है ना, सीसी कैरेक्टर सर्टिफिकेट एसएलसी देख लीजिए, एक लाउड स्पीकर का एप्लीकेशन प्लस लेटर दोनों होता है ये भी देख लीजिए, ब्रिलियंट सक्सेस, ब्रिलियंट सक्सेस का लेटर एग्जाम में बार बार पूछते हैं ये भी, तो ये वाला देख लीजिए। ठीक है, तो यहाँ पर आपकी इन प्र, और एक प्रश्न एप्लीकेशन में आप सिक लीव की एप्लीकेशन देख लीजिए। ठीक है, तो यहाँ से आपका एक प्रश्न आराम से बन जाएगा। ओके, अब रहा सवाल do as directed, तो do as directed में आपको क्या क्या कौन कौन से प्रश्न देखने को मिल सकते हैं, यानी कि बच्चों आपको टेंस के क्वेश्चन देख लेना चाहिए कि टेंस में किस प्रकार से अफर्मेटिव बनाना, अफर्मेटिव से नेगेटिव कैसे बनाते हैं, या इंटरगेटिव या इंटरगेटिव प्लस नेगेटिव कैसे बनाते हैं, ठीक है। तो आप टेंस के जितने भी सारे जो हेल्पिंग वर्ब हैं, इन हेल्पिंग वर्ब को कवर कर लो और उसके बाद में टेंस में आप आराम से सेंटेंस को चेंज कर सकते हैं। I hope यहाँ पर जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ, जैसे कि यहाँ पर एक सेंटेंस मैं लिख रहा हूँ कि I read English, मैंने यहाँ पर लिखा है कि I read English, है ना। अब यहाँ पर जो सेंटेंस है इस प्रकार का सेंटेंस है, अब इसका नेगेटिव बनाओ तो बहुत ही सरल होता है बच्चों। आपको सेंटेंस को कंफर्म करना है कि किस टेंस का उदाहरण है, उसी के बाद में आपको नेगेटिव बनाना है, डायरेक्टली not का प्रयोग नहीं करना है। जैसे यदि मैं इसका यदि नेगेटिव बनाता हूँ तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर ये सेंटेंस आपका पास्ट इंडेफिनेट में भी जा रहा है और प्रेजेंट इंडेफिनेट में भी जा रहा है, यानी कि यहाँ पर आप did not लगाते हैं तो भी आपका ये उत्तर सही हो जाएगा, यदि यहाँ पर आप do not लगाते हैं तो भी ये प्रश्न आपका सही हो जाएगा। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि यहाँ पर आई आपका सब्जेक्ट है और इसकी जो रीड है इसकी मेन वर्ब की we one और we to और we third एक समान है, तो इस प्रकार के प्रश्न भी आपको देखने को मिल सकता है। यदि आपको एक्टिव और पैसिव के प्रश्न आते हैं, ठीक है, यानी कि एक्टिव पैसिव प्रश्न आते हैं, तो इनको भी आप समझ लीजिए। मैंने बताया कि कोई छः टेंस का उदाहरण यदि आपको आता है, छः टेंस कौन कौन से, यानी कि तीनों सिंपल और तीनों परफेक्ट, ठीक है, तो आपको उसमें क्या करना है, नेक्स्ट टेंस के हेल्पिंग वर्ब का यूज़ करना है, सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट के स्थान पर रिप्लेस करना है, यानी कि जो ऑब्जेक्ट है वो उसको सब्जेक्ट के स्थान पर और सब्जेक्ट है उसको ऑब्जेक्ट के स्थान पर रिप्लेस करना है। अकॉर्डिंग टू टेंस रूल्स आपको हेल्पिंग वर्ब का प्रयोग करना है और उसमें मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म यानी कि पैसिव सेंटेंस में थर्ड फॉर्म का प्रयोग करना है, ठीक है, और मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म के बाद में आपको बाय प्रपोजिशन का प्रयोग करना है, आपका एक्टिव से पैसिव बन जाएगा, ठीक है। If you sentence यदि आपका प्रेजेंट कंटिन्यूस या प्रेजेंट कंटिन्यूस या फिर पास्ट कंटिन्यूस टेंस का यदि उदाहरण आता है आपको, तो बच्चों इसमें ध्यान रखना कि प्रेजेंट कंटिन्यूस के सेंटेंस में यदि आपको is M या आर देखने को मिल जाए, is M R देखने को मिल जाए या वाज वेयर देखने को मिल जाए, तो फिर एक आपको क्या करना है कि वाज वेयर में से ही किसी एक वर्ब का प्रयोग करना होगा, ठीक है। यदि यहाँ पर आपको is M R मिल जाए तो is M R में से ही किसी एक वर्ब का प्रयोग करना होगा और उसके बाद में हेल्पिंग वर्ब के बाद में बीइंग का प्रयोग करना है, ठीक है। और क्या करना है आपको, मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म ये कब करना है, जब आपके सेंटेंस में is M R आ रहा है, वाज वेर आ रहा है और उसमें मेन वर्ब की फोर्थ फॉर्म आ रही है, तो आपको ये वाले रूल्स को अप्लाई करना है, ठीक है। इस प्रकार से आप इस सेंटेंस को आराम से सोल्व कर सकते हैं। अगर बच्चों आपको as soon as, as soon as या नो सोनर then का प्रयोग आता है, या एज सुन एज या नो सोनर then का प्रयोग आता है, तो इसको क्या करना है, एज सुन एज के स्थान पर नो सोनर का प्रयोग करना है और डॉट यानी कि जो कॉमा आएगा उस कॉमा के स्थान पर आपको then का प्रयोग करना है। इतना हो गया। उसके बाद में आपको क्या करना है कि नो सोनर वाले सेंटेंस में हमेशा नो सोनर के जस्ट बाद आपको टेंस के अनुसार do, डस और डिड लगाना होगा। टेंस के अनुसार do does did लगाना होगा। यदि उसमें we one है तो डू लगाना है, यदि उसमें एस ई एस या I S है मेन वर्ब में तो डस लगाना है, यदि उसमें सेकंड फॉर्म है तो फिर डिड लगाना है। आपका आंसर करेक्ट बन जाएगा। ठीक है, यहाँ पर इफ़ और अनलेस का यदि आपको प्रयोग एग्जाम में आता है तो if unless के प्रयोग को आपको कैसे सोल्व करना है, ये एक दूसरे के स्थान पर आपको रिप्लेस करना है और रिप्लेस करने के साथ साथ में देखना है अगर बच्चों आपके दोनों सेंटेंस अफर्मेटिव है, यानी कि दोनों क्लाजेस सेंटेंस अफर्मेटिव है, तो सेकंड वाला जो सेंटेंस है आपका, सेकंड सेंटेंस को आपको नेगेटिव में चेंज करना होगा। ठीक है, यदि यहाँ पर आपका सेंटेंस दोनों नेगेटिव है, ठीक है, तो दो, दूसरे वाले सेंटेंस आपको नॉट को रिमूव करना होगा। ये इस प्रकार से आप इस प्रयोग को चेंज कर सकते हैं। एक और एग्जाम में बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है बच्चों सो और दैट का प्रयोग, ठीक है, और इसके स्थान पर टू टू आ सकता है, या तो टू टू आ सकता है, या फिर वेरी आ सकता है, ठीक है, या कुछ भी नहीं आ सकता है। तो ये दो या तीन चार प्रकार से प्रश्न बनता है, तो ध्यान रखिएगा बच्चों, ये टू टू जो है ये अपना आप में नेगेटिव वर्ड है। टू टू वर्ड क्या है, अपने आप में नेगेटिव वर्ड है। तो जब भी आप टू टू हटाते हैं और उसके स्थान पर सो that लगाते हैं तो दैट के बाद में बच्चों आपको subject plus can not could not जोड़ना पड़ेगा। ठीक है, किसके साथ में, दैट के बाद। अब can not और could not किसके साथ में जोड़ना पड़ेगा, यदि आपके सेंटेंस में is M और आर है तो फिर आप आँख बंद करके उसमें उसके साथ में can not लगा दो। यदि आपके सेंटेंस में वाज वेयर आता है, यदि आपके सेंटेंस में वाज वेयर आता है तो फिर आपको उसके साथ में could not का प्रयोग करना होगा, आपका सेंटेंस बन जाएगा। ठीक है, मेरी बात समझ में आ रही होगी। ठीक है, यदि आपके सेंटेंस को आपको यूज ऑफ टू टू आता है तो फिर ये आपको हटाना पड़ेगा, subject plus can not could not आपको हटाना पड़ेगा। ठीक है, तो इस प्रकार से आपको do as directed में सेंटेंस मिल सकते हैं। यदि आपको फिल इन द ब्लैंक्स में सम है, एनी है, मैनी है, है ना, इनका प्रयोग आता है सम, एनी, सम, एनी, है ना। तो सम का प्रयोग कब करना है बच्चों, ध्यान रखिए, यदि आपका पूरा सेंटेंस अफर्मेटिव है, यदि आपका सेंटेंस अफर्मेटिव है तो फिर आपको सम का प्रयोग करना है। यदि आपके सेंटेंस नेगेटिव है, नेगेटिव है तो फिर आपको एनी का प्रयोग करना है। ठीक है, एनी का प्रयोग करना है। आगे देख लीजिए, यदि आपको बच्चों यहाँ पर मैनी, मैनी और मच का प्रयोग यदि आता है तो इसमें क्या करना होगा, मैनी का प्रयोग हमेशा बच्चों आपको काउंटेबल नाउन के साथ में प्रयोग किया जाता है। किसके साथ में, काउंटेबल नाउन के साथ में प्रयोग किया जाता है। और काउंटेबल नाउन में भी क्या होगा आपका, पी एन वर्ब रहेगी, यानी कि प्लूरल वर्ब, यानी कि प्लूरल वर्ब के साथ में आपको मैनी का प्रयोग करना है। मैनी का मीन्स कहीं या अनेक होता है। ठीक है, तो यहाँ पर आप मैनी का प्रयोग आराम से इस प्रकार से कर सकते हैं। मैनी का प्रयोग हमेशा आपको संख्या के लिए किया जाता है। यदि उसमें आप काउंटेबल हैं, जिसको हम हाथ से गिन सकते हैं, तो फिर आपको मैनी का प्रयोग करना है। मच का प्रयोग आपको कब करना है बच्चों? मच का प्रयोग आपको मात्रा के लिए करना है। किसके साथ में करना है? मात्रा के लिए आपको मच का प्रयोग करना है। मात्रा का मतलब जिसको हम गिन नहीं सकते, यानी कि जो अनकाउंटेबल होता है उसके साथ में आपको मच का प्रयोग करना होगा। ठीक है, जैसा कि फॉर एग्जाम्पल के लिए ऑयल है, मिल्क है, वाटर है, एयर है, ये जो सारे के सारे वर्ड है क्या है, ये सब अनकाउंटेबल है, तो इनके साथ में आपको मच का प्रयोग करना होगा। अगर बच्चों आपको कोई मनी वर्ड यदि आ जाता है तो मनी वर्ड अपने आप में क्या है, अनकाउंटेबल नाउन है। ठीक है, इस प्रकार से आप फिल इन द ब्लैंक्स के प्रश्न को भी आराम से सोल्व कर सकते हैं। बच्चों यदि आपको कोई आर्टिकल का क्वेश्चन देखने को मिलता है तो आर्टिकल के क्वेश्चंस में आपको इंग्लिश वर्ड नहीं देखना है। आर्टिकल्स के क्वेश्चंस में आपको देखना है कि जो हमारी जो हिंदी है, हिंदी के व्यंजन वर्ण और स्वर वर्ण के अनुसार ही आपको आर्टिकल का प्रयोग करना है। ठीक है, ए का प्रयोग बच्चों आपको कब करना है, हिंदी के यदि स्वर वर्ण यदि आपको आते हैं तो आपको एन आर्टिकल का प्रयोग करना है। यदि हिंदी के व्यंजन वर्ण यदि आपको आते हैं तो फिर आपको ए आर्टिकल का प्रयोग करना है। ध्यान रखिएगा, हिंदी में यदि स्वर यदि आ रहा है तो आपको एन आर्टिकल का प्रयोग करना है, यदि व्यंजन यदि आ रहा है तो फिर आपको ए आर्टिकल का प्रयोग करना होगा। यदि नेक्स्ट यदि द का प्रयोग यानी कि नदी, पर्वत, पहाड़ ईटीसी के साथ में जो इस यूनिवर्सल के अंतर्गत ओनली वन है तो फिर वहाँ पर आपको द का प्रयोग करना होगा। ध्यान रखें बच्चों, द का प्रयोग एक सुपरलेटिव डिग्री में भी प्रयोग किया जाता है। द का प्रयोग सुपरलेटिव डिग्री में भी प्रयोग किया जाता है। यदि आपका एडजेक्टिव वर्ड या सुपरलेटिव डिग्री का उदाहरण है तो उसके पहले भी द का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, तो इस प्रकार से आप आर्टिकल के प्रश्न को सोल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आप फिल इन द ब्लैंक्स भी ऐसे आप आराम से बना सकते हैं। और आगे क्वेश्चन आंसर में ध्यान रखिएगा बच्चों, जो क्वेश्चन का आंसर आपको बहुत अच्छे से याद है उन क्वेश्चन आंसर को आप सबसे पहले लिखें। नेक्स्ट यानी कि आपको पोएम्स और एक्सट्रैक्ट के क्वेश्चंस कैसे सोल्व करना है, तो पोएम और एक्सट्रैक्ट के जो क्वेश्चंस हैं इनके पोएम के जितने भी सारे कवि, राइटर यानी कि वो आथर भी पूछ सकता है कि इसका आथर का नाम बताओ, इसके पोइट का नाम बताओ, है ना, इसका पोइट्स कौन सा है, तो ये वाला। तो आप जितने भी सारे आपकी इंग्लिश पोएम्स हैं इन पोएम के राइटर और आथर और किसने लिखी है ये आप पढ़ लीजिए, यहाँ से आपको दो या तीन नंबर आराम से मिल सकते हैं। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट आपको क्या करना है कि इसके साथ में ही पोएम्स से लेकर के जितने भी सारे क्वेश्चंस हैं सारे के सारे क्वेश्चंस को आप अच्छी तरह से अंडरस्टूड करें। सबसे पहले आप अच्छी तरह से उसको अंडरस्टूड करें और अंडरस्टूड करने के बाद में ही आप सोल्व करें। ठीक है, ध्यान रहे कि आप जो लिख रहे हैं वह एक या दो बार अच्छी तरह से आपकी स्पेलिंग सही है उसके बाद ही आप लिखें। चाहें तो आप लास्ट में नोटबुक भी बना सकते हैं, ठीक है। आपका जो लास्ट पेज है बच्चों, आप लास्ट पेज के अंतर्गत नोटबुक बना सकते हैं ताकि जो जो भी आपकी स्पेलिंग है हम स्पेलिंग वहाँ पर देखकर चेक कर सकते हैं कि हमारी स्पेलिंग सही या गलत है। उसके बाद ही आप फाइनली जगह पर लिख सकते हैं। एक और बात आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है बच्चों, इम्पोर्टेंट आपके लिए ये वाली बात है कि यदि आप एप्लीकेशन लिखते हैं तो एप्लीकेशन बच्चों आपको हमेशा किसी एक फ्रेश पेज पर ही लिखना होगी, एक किसी फ्रेश पेज पर ही आपको एप्लीकेशन लिखना होगी, ठीक है। एप्लीकेशन में आप बच्चों जो आपके जो मेन पॉइंट है, एप्लीकेशन जब भी आप लिखते हैं तो उसकी जो मेन पॉइंट है उस मेन पॉइंट की स्पेलिंग आप अच्छे से चेक करके देख लें। भाई मेन पॉइंट जितने भी सारे बन रहे हैं उनकी स्पेलिंग आप अच्छे से लिख कर चेक कर लें, ठीक है। जैसे कि ओबीडिएंटली ट्रांसफर्ड है, कैरेक्टर सर्टिफिकेट है, है ना। तो ये एक वर्ड क्या है बच्चों आपके मेन वर्ड हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इन वर्ड की स्पेलिंग आप अच्छे से चेक करके देख लें कि हमने सही याद हमें लिखना याद भी है या नहीं है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप अच्छे से नंबर फाइट कर सकते हैं। ध्यान रहे बच्चों, जब आप कॉपी का फर्स्ट पेज की फिलअप करते हैं तो फर्स्ट पेज में भी आप अच्छी तरह से आज ही आप ये तैयारी कर लें कि मुझे कल मंडे है और मुझे मंडे की जितने भी सारी पूर्ति है कि मेरे रोल नंबर ये हैं, मैं जो कि अंकों में इस प्रकार से लिखना है, शब्दों में इस प्रकार से लिखना है, ये आज ही आप प्लान करके, ठीक है, जाएं एग्ज़ाम में। और आपको क्या करना है कि एग्ज़ाम में जब आप क्वेश्चंस को सोल्व करते हैं, ठीक है, तो एग्ज़ाम में आप पूरे डीपली कंसंट्रेशन के साथ में, यानी कि आपका ध्यान पूर्णता रूप से उस प्रश्न के ऊपर ही रहना चाहिए, उस प्रश्न को आप अच्छी तरह से अंडरस्टूड करो, उसके बाद ही आप फाइनल आंसर लिखो। I hope बच्चों आपको यहाँ पर ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक करो, शेयर करो। और एक बात और अंत में आपसे कहना चाहूँगा, आप सारे बच्चों जिन्होंने ये वीडियो देखा है, सारे के सारे बच्चों को अभी से एग्ज़ाम की तैयारी के लिए बेस्ट ऑफ लक। और हमें उम्मीद है और पूर्ण विश्वास है कि आप सारे बच्चे टेंथ की जो हाफ ईयरली एग्ज़ाम है, इस हाफ ईयरली एग्जामिनेशन में अच्छा नाम करेंगे। हम चाहते हैं कि जितने भी सारे बच्चे हैं आप सारे के सारे इस एग्ज़ाम को अच्छी तरह से फाइट करें, ठीक है। मिलते हैं नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, thank you so much.